हरे कृष्णा, राधे राधे। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे घर में काली तितली का आना क्या संकेत होता है। ऐसी और भी बहुत सारे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और यदि पसंद आता हो तो लाइक करना बिल्कुल ही ना भूलें। दोस्तों, वैसे तो तितली को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। घर में आना यह सुख और सौभाग्य का संकेत होता है। माना जाता है कि यदि काली तितली घर में बार बार दिखलाई देने लग जाए तो समझ लें कि यह दूसरी दुनिया से आपके पूर्वजों का संकेत लेकर आ रही है। तितलियाँ मन, शरीर और आत्मा की स्वतंत्रता का प्रतिनिधित्व करती हैं। तितलियों को पुनर्जन्म और परिवर्तन का भी प्रतीक माना जाता है। तितलियाँ नए जीवन की शुरुआत का भी प्रतीक मानी जाती हैं। इसलिए यदि काली तितली आपके घर में दिखलाई देती है तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि काली तितली के दिखाई देते ही व्यक्ति बेचैन हो जाता है या फिर मन में अशांति सी आ जाती है। इसका एक कारण यह भी बतलाया जाता है कि यह जिस मृत परिजन का संदेश आपके पास लेकर आ रही है, वह या तो परेशान है या फिर बेचैन है या उस मृतक की कोई न कोई इच्छा ऐसी है जो अधूरी रह गई है और उस अधूरी इच्छा को आपके माध्यम से वो पूरा करवाना चाहते हैं, इसलिए ऐसी बेचैनी दिखलाई देती है। यदि काली तितली बार बार दिखलाई दे जाए तो इसका यह भी अर्थ होता है कि कोई दुर्घटना घटने वाली है या फिर मृत्यु से जुड़ा हुआ कोई समाचार आप तक पहुँच सकता है। जापान की जो पौराणिक कथाएँ होती हैं उसमें काली तितली को मृत्यु या फिर संक्रमण से जोड़कर देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि तितली इस दुनिया से लेकर दूसरी दुनिया को जोड़ने की एक कड़ी है। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको बहुत अधिक पसंद होगा और यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। अगले वीडियो में हम नई जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।